Hello students, welcome to our channel PhysicsGeniks. In this video we will learn about Ampere circuital law. So students, जैसे कि हम लोगों ने इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में गॉस लॉ पढ़ा था, वैसे ही सिमिलरली हम लोग मैग्नेटिज्म में यहाँ पर Ampere's Circuital Law पढ़ते हैं, Ampere's Circuital Law. और वहाँ पर इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में गॉस लॉ हम लोगों को electric field की बहुत सारी एप्लीकेशंस बताता है। यहाँ Ampere, Ampere's Circuital Law Magnetism में हमें magnetic field की बहुत सारी एप्लीकेशंस बताएगा। ओके, तो अब हम देखते हैं कि इस लॉ में है क्या। The law states that the line integral of the magnetic field B around any closed circuit around any closed circuit is equals to mu naught times the total current I passing through this closed circuit. ठीक है, तो इसका मतलब क्या है स्टूडेंट्स कि लाइन इंटीग्रल जो होता है magnetic field का किसी भी क्लोज सर्किट में इक्वल है mu naught times the total current passing through this close circuit. ठीक है, फॉर एग्जाम्पल इसके लिए तो यहाँ पर हम लोगों ने इसका जो एक्सप्रेशन लिखा है स्टूडेंट्स वो कुछ इस तरह का होता है। तो ये जो हम लोगों ने लूप से बना रखा है ये इंटीग्रल का साइन है, line integral of magnetic field. Magnetic field का लाइन इंटीग्रल इक्वल होता है mu naught times total current passing through that close circuit. अब मान लीजिए कि मेरे पास, uh, if I have a wire in which current I is passing through it, और मुझे इस वायर, मुझे आर distance पर I want to find out the magnetic field r distance from the from this, uh, wire. Okay, so इस केस में हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, Ampere's Circuital Law लगाने के लिए हम लोगों को स्टूडेंट्स क्या चाहिए होता है, Amperian loop, Amperian loop consider करना पड़ता है। जैसे वहाँ गॉस लॉ में गॉसियन सरफेस चूज करना पड़ता था, वैसे यहाँ पर एक लूप चूज करना पड़ता है। तो हम लोग क्या करेंगे, उस आर रेडियस को मानकर हम लोग एक लूप बनाएंगे। ठीक है, सो ये लूप हम लोगों को क्या देगा, एक तरह का क्लोज सर्किट। यही हमारा क्या होगा, क्लोज्ड सर्किट। ओके, तो ये क्लोज सर्किट हम लोगों को क्या देगा, अगर हम लोग इस, इस लूप के अराउंड चारों तरफ हम लोग magnetic field देखेंगे, ये लेंथ एलिमेंट हो गया इसका डीएल। इतने छोटे लेंथ एलिमेंट के लिए, डीएल लेंथ एलिमेंट के लिए मैं अगर magnetic field पता करूं तो हम लोग इसको लेंथ के लिए, इस पूरी लेंथ के लिए सम, सम अप करेंगे। इस पूरी लेंथ के लिए अगर सम अप करेंगे तो हम लोगों को magnetic field मिल जाएगा जो जितना current पास आउट हो रहा है इस वायर से, इस लूप के थ्रू।
तो उसी को हम लोग क्या कहेंगे, Ampere's Circuital Law, ठीक है। और वो जो magnetic field होगी वो सेम होगी जितना इस आर distance पर होगी। ओके, तो यही हमारा क्या है, मैग्नेटिक Ampere Circuital Law क्या कहता है, the line integral of magnetic field is equals to mu naught times the current passing through this close circuit. Okay, अब स्टूडेंट्स यहाँ पर क्या होता है, magnetic field और magnetic field और magnetic field का डॉट प्रोडक्ट होता है डीएल के साथ। ये आप लोग अभी थोड़ा और समझेंगे जब मैं इसकी एप्लीकेशन आप लोगों को समझाऊँगी। तो सेम यही सिचुएशन है, यही सिचुएशन को कंसिडर करें, इसकी एक एप्लीकेशन पढ़ते हैं, application of Ampere's law of a straight conductor. अगर I am considering a straight conductor like a wire, same जैसे मैंने ये वाला एग्जाम्पल लिया है, इसके अंदर अगर हम लोग देखें कि I amount of current is passing through through this straight conductor, right, तो मुझे क्या पता करना है, magnetic field पता करनी है, how much magnetic field is passing at a distance R from that conductor. Okay, तो हम लोगों को उसके लिए क्या करना पड़ेगा, वापस से हम लोगों को एम्पीरियन लूप चूज करना है। एम्पीरियन लूप चूज करा हम लोगों ने। अब स्टूडेंट्स हम लोगों ने फ्रॉम यूजिंग, आप लोगों को क्या यूज करना होगा, right hand thumb rule, right hand thumb rule use करें तो आप लोगों को पता चलेगा। अगर हम लोग right hand thumb rule use करेंगे तो अगर हमारे पास current स्ट्रेट है, अगर हमारा थंब जो है वो current की डायरेक्शन बता रहा है, तो हमारी जो फिंगर्स होंगी वो आप लोगों को किस चीज़ की डायरेक्शन बताएँगी, वो आप लोगों को magnetic field की डायरेक्शन बताएँगी, ठीक है। तो यहाँ से हम लोगों को current अगर स्ट्रेट मिल रहा है तो magnetic field की डायरेक्शन कुछ इस तरीके से मिलेगी, राइट। तो हम लोग यहाँ से देख सकते हैं राइट हैंड थंब रूल लगा के कि अगर current हमारा स्ट्रेट जा रहा है ऊपर की तरफ तो हमारी magnetic field की डायरेक्शन क्या होगी, कुछ इस तरीके से, इस लूप के अकॉर्डिंग, इस लूप के साथ, ठीक है। तो अभी हम लोग क्या पता करेंगे, अभी हम लोग स्मॉल लेंथ के लिए magnetic field पता करेंगे, फिर हम लोग उस पूरी लेंथ के लिए, ओवरऑल लेंथ के लिए magnetic field निकालेंगे। तो स्मॉल लेंथ एलिमेंट इसमें हम लोगों को लेना पड़ता है, ठीक है। तो यहाँ देखिए Ampere's लॉ, Ampere's लॉ हम लोग लिखते कैसे हैं, B dot D L equals to mu naught I, right. अब यहाँ देखिए हमें जो डॉट प्रोडक्ट है उसको हटाना है, तो डॉट प्रोडक्ट हटाने के लिए मुझे क्या निकालना पड़ेगा, cos theta. What is the angle between D L and B? देखिए डी एल एंड बी के बीच में जो एंगल है that is zero. D L भी सेम डायरेक्शन में है और magnetic field भी हमारा सेम डायरेक्शन में है, राइट। तो यहाँ पर जो बी, बी, बी और डी एल के बीच में जो एंगल है वो जीरो डिग्री है, तो यहाँ पे हम लोग कॉस थीटा हटा के क्या लिख देंगे, cos zero degree equals to mu naught I. Cos zero degree हमारा क्या होता है, वन होता है, तो यहाँ पे मैंने कॉस जीरो डिग्री की वैल्यू डाल दी, तो ये बी डी एल जो लाइन इंटीग्रल हुआ B D L equals to mu naught I. यहाँ पर हम लोग magnetic field को बाहर निकाल लेंगे, डी एल के लिए इंटीग्रेट करेंगे, we get mu naught I.
तो dl के लिए अगर हम लोग इंटीग्रेट करेंगे स्टूडेंट्स, तो अगर एक वो एक सर्कल है, सर्कुलर पाथ है, ऑब्वियसली एक ही लूप है, तो इसके लिए हमें जो dl टोटल लेंथ मिलेगी एक सर्कुलर पाथ के लिए वो क्या मिलती है, the circumference of the circle, और वो कितना आएगा 2 pi r, r is the radius of the circle equals to mu naught I. तो यहाँ से आप लोगों को magnetic field मिल जाएगी for a straight conductor. This is one of the basic application of this Ampere's law. तो उसके लिए जो magnetic field की वैल्यू आई वो कितनी आई, mu naught I upon 2 pi r. So students, if you like this video please subscribe our channel. Thank you so much.